नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
सूर्यदेव के मकर राशि में प्रवेश की बेला पर मनाए जाने वाले पर्व मकर संक्रांति पर देश के कई हिस्सों में पतंगोत्सव मनाया गया। हालांकि इन दिनों कोरोना की तीव्रता कुछ अधिक होने से बाहरी जिले व प्रदेशों से लोग Nagpur आने से कतरा रहे हैं, लेकिन Nagpur की मशहूर पतंगबाजी पर इसका कोई असर नहीं पड़ा। पतंगबाजों की पतंगें पूरे जोश के साथ आसमान की ऊंचाइयां छूती रही। इस उत्सव में मध्यम वर्गीय परिवारों ने ही नहीं अपितु हाई प्रोफाइल परिवारों ने भी हिस्सा लेकर पतंगबाजी का लुत्फ उठाया। हालांकि शुक्रवार को Nagpur शहर में बारिश आने से पतंग उड़ाने का मजा सुबह के समय अवश्य किरकिरा हो गया था, लेकिन दोपहर बाद कुछ राहत मिली तो आसमान में बड़ी संख्या में पतंगें उड़ती नजर आई। पतंगबाज बारिश रुकते ही एक दूसरे की डोर काटने में जुटे नजर आए। कोरोना महामारी के चलते पतंगबाजी का जलोश कुछ कम ही नजर आया। मकर संक्रांति आते ही तरह-तरह के डिजाइन रंगों की पतंगें पतंगबाज के इशारे पर लहराती दिखाई देती है। ऐसे में आसपास का माहौल बहुत ही अच्छा लगता है और रंग बिरंगी पतंगों से सजे आसमान की खूबसूरती अलग ही नजर आती है। जिले के प्रभारी वीरेंद्र जगताप ने Nagpur विधानसभा क्षेत्र के पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, उत्तर Nagpur के नौ ब्लॉक अध्यक्ष एवं उनके कार्यकारिणी से आगामी मनपा चुनाव को देखते हुए संगठन को मजबूत करने हेतु हर बूथ कमेटी, उनकी कार्यकारिणी डिजिटल सदस्य पंजीकरण न करते हुए खुद के बल पर लड़ने की चर्चा की। जगताप को सभी ब्लॉक अध्यक्ष ने खुद के बल पर मनपा चुनाव लड़ने की इच्छा जताई एवं सभी ब्लॉक अध्यक्ष ने बूथ का डाटा दिया गया। चर्चा में प्रधान महासचिव डॉक्टर गजराज हटेवार, पूर्व नगर सेवक रमन पैगवार, दिनेश बाना बाकोड़े, महेश श्रीवास, अशोक निखाड़े, डॉक्टर प्रकाश ढगे, निखिल धांदे, ब्लॉक अध्यक्ष राजकुमार कमनानी, देवेंद्र रोटेले, प्रमोद सिंह ठाकुर, पंकज थोरात, रजत देशमुख, पंकज निगोट, सूरज आवले, इरशाद मलिक, सुनीता ढोले आदि उपस्थित थे। शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे के निर्देशानुसार चंद्रमणि नगर में ब्लॉक अध्यक्ष दिनेश तराले द्वारा वार्ड अध्यक्ष व कार्यकारिणी की नियुक्ति करवाकर उनको नियुक्त पत्र दिए गए, जिसमें सुनील पाटिल, प्रफुल्ल भाजे, सुहास नानवटकर, शत्रुघ्न सिंह चंदेल, मनोज चौधरी, सुषमा अंभोरकर, हेमंत चौधरी सहित अन्य पदाधिकारीगण उपस्थित थे। मकर संक्रांति का पावन पर्व पूरे Nagpur में उत्साह के साथ मनाया गया। समाज सेवी एवं पूर्व Nagpur भाजपा मीडिया प्रमुख मनोज अग्रवाल ने अपने परिवार के साथ पतंग उड़ाया। इस पर्व पर उत्तरायण का सूर्य सबके सपनों की नई ऊर्जा प्रदान करे, यश एवं कीर्ति में वृद्धि हो, सभी स्वस्थ रहे, यही भगवान से अग्रवाल और उनके परिजनों ने प्रार्थना की। जिस तरह हर चीज के पीछे कोई ना कोई इतिहास जुड़ा होता है, उसी तरह पतंगों को लेकर भी एक इतिहास है। पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में जिन उद्देश्यों से पतंग का आविष्कार किया गया था, तब से लेकर अब तक वक्त बदल गया है और अब पतंग को केवल मनोरंजन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। रामकृष्ण मठ Nagpur में राष्ट्रीय युवा दिवस एवं आज़ादी का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि भारतीय वायुसेना से सेवानिवृत्त air vice marshal Suryakant Chafekar ने युवाओं को संबोधित करते हुए कहा कि युवाओं को अनुशासन, दृढ़ निश्चय, समर्पण तथा आत्मविश्वास और कुशल नेतृत्व का निर्वहन करते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त करने का निरंतर प्रयास करना चाहिए। उन्होंने युवाओं से आह्वान किया कि वे स्वामी विवेकानंद के विचारों से प्रेरणा लेकर राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान दें। रामकृष्ण मठ Nagpur के अध्यक्ष श्रीमद स्वामी ब्रह्मस्थानंद जी महाराज ने अपने अध्यक्षीय भाषण में युवाओं को मार्गदर्शन किया। विवेकानंद विद्यार्थी भवन के छात्र ऋषभ कोलेकर ने भी स्वामी विवेकानंद के आदर्श जीवन तथा युवाओं के प्रति उनके संदेश पर प्रकाश डाला। विद्यार्थी भवन के छात्र शुभम खरकाटे ने स्वामी विवेकानंद के स्वदेश मंत्र का प्रस्तुतिकरण किया। बेलीशॉप रेलवे कॉलोनी स्थित प्राचीन शिव मंदिर में परिसर में प्राचीन शिव मंदिर व दक्षिण भारतीय तेलुगु समाज के संयुक्त तत्वाधान में मकर संक्रांति के अवसर पर कोरोना नियमों का पालन कर पारंपरिक पद्धति से उत्सव मनाया गया। पोंगल उत्सव से पहले भोगी जलाकर उत्सव की शुरुआत की जाती है। मकर संक्रांति से सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर उत्तरायण होना शुरू हो जाता है। मंदिर परिसर में सुबह छह बजे दक्षिण भारतीय समाज के मनीष नायडू व कविता नायडू ने पूजा कर भोगी जलाई। इस अवसर पर प्रकाश राव गुड्डूराव, पंडित सत्याराव, डॉक्टर प्रवीण डबली प्रमुखता से उपस्थित थे। जेसीआई Nagpur मेट्रो द्वारा जय हिंद विद्यालय गुलशन नगर में तीन दिवसीय प्रशिक्षण संगोष्ठी का आयोजन किया गया। इस प्रशिक्षण में 150 से अधिक छात्र, पैंसठ शिक्षक शामिल हुए। कोविड प्रोटोकॉल के नियमों का पालन करते हुए कार्यक्रम सुचारू रूप से संचालित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय प्रशिक्षक जेसी रविंद्र मिसल, राष्ट्रीय प्रशिक्षक जेसी अंजय अंबागड़े, जोन प्रशिक्षक जेएफ, अध्यक्ष जेएफपी राजेश शराफ, पूर्व अध्यक्ष पीपीपी योगिता जायसवाल, जोन निदेशक कौशल विकास उषा नंदेड़कर, संस्थापक जेएफएम आनंद शर्मा, आईपी लोकेश नांदेड़कर, अध्यक्ष जेसी निताली तगड़े, सचिव जेसी लकीशा कुंदन, उपाध्यक्ष ममता कराड़े, राजेंद्र वाड्यालकर की उपस्थिति रही। इस अवसर पर राजेश शराफ का सत्कार किया गया। सामाजिक, धार्मिक, शैक्षणिक एवं मानव सेवा के लिए अग्रणी संस्था सर्वमानव सेवा संघ ने स्वामी विवेकानंद की जयंती एवं युवा दिवस के अवसर पर 20 वर्षीय युवक ओम भूषण महेश जोशी को ट्राइसिकल भेंट दी।
संस्था के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा ने आर्थिक सहयोग देने वाले ममता विवेक कोटेचा तथा नगर सेवक प्रदीप पोहाने का आभार माना। इस अवसर पर प्रमुखता से प्रदीप पोहाने, अमन नागपुरे, गणेश रेड्डी, तुषार बालापुरे, आशीष सेलोकर, तुषार बावने, विजय खंडे, प्रीतम बोकड़े, अक्षय बेलसरे उपस्थित थे। अपरंपरागत ऊर्जा स्रोतों की क्षमता बढ़ाने के लिए राज्य के महत्वाकांक्षी कार्यक्रम के तहत धुले जिले में महानिर्मित के दोंडाईचा में 250 मेगावाट क्षमता की सौर परियोजना के लिए महानिर्मिती व टाटा पावर सोलर लिमिटेड के बीच बिजली खरीद करार 14 जनवरी 2022 को महानिर्मित के मुंबई मुख्यालय में किया गया। महानिर्मित की ओर से सुनील इंगले मुख्य अभियंता सौर एवं मेमर्स, टीपी सौर लिमिटेड की ओर से chief business development Rakesh Singh ने इस करार पर हस्ताक्षर किए। इस अवसर पर महानिर्मिती के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक संजय खंदारे, निदेशक परियोजना वी थंगा पंडियन, निदेशक संचालन चंद्रकांत थोटवे, निदेशक खनन पुरुषोत्तम जाधव, निदेशक वित्त बालासाहेब थिटे, निदेशक एमएस मानवेंद्र रामटेके के साथ साथ कार्यकारी निदेशक सौर अपरंपरागत ऊर्जा परियोजनाएं और राजेश पाटिल मुख्य रूप से उपस्थित थे। महानिर्मिती द्वारा विकसित किया जा रहा सोलर पार्क लगभग 504.71 हेक्टेयर क्षेत्र को कवर करता है और केंद्रीय नवीन और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय की योजना में शामिल है। 250 मेगावाट की क्षमता वाली यह विशाल सौर परियोजना कार्बन उत्सर्जन को कम करने में मदद करेगी और एमएसडीसीएल कंपनी को गैर पारंपरिक ऊर्जा अनुपात आरपीओ बनाए रखने में भी मदद करेगी। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों को कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय सुबह शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। महमूदा शिक्षण और महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था अंतर्गत महाराष्ट्र राज्य ग्रामीण जीवनोन्नति अभियान उमेद के तहत ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत डीडीयूजीकेवाई में जॉब प्लेसमेंट लेटर्स वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि राज्य मंत्री सुनील केदार, पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद, किशोर गजभिये, पूर्व आयुक्त प्रफुल्ल गुडदे पाटिल, विवेक इल्मे, प्रकल्प अधिकारी डीआरडीए Nagpur विभाग तुषार मेश्राम, डायरेक्टर डीडीयूकेवाई, सैयद मुमताज प्रदेश अध्यक्ष अल्पसंख्यक विभाग, रवि कलसाइत प्राचार्य central India B pharmacy college उपस्थित थे। ग्रामीण युवाओं के लिए कौशल विकास के अंतर्गत health care sector, retail sector और हॉस्पिटलिटी सेक्टर के तहत उम्मीदवारों को प्रशिक्षित किया था और अब तक 280 उम्मीदवारों को रोजगार दिया गया। रिटेल के 25 लड़कियों को नेलोर में रोजगार के लिए भेज रहे हैं, जहां पर गार्ड से लेकर सीईओ तक कंपनियों में पूरी स्टाफ महिलाएं हैं। मंत्री सुनील केदार ने अपने मार्गदर्शन पर भाषण में छात्रों को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं दी और बैच की पूरी 25 छात्राओं को सावित्रीबाई फुले से प्रेरणा लेकर जीवन में आगे बढ़ने को कहा। छात्रों को उपयुक्त मार्गदर्शन नहीं मिलने के कारण उच्च शिक्षा से वंचित रहना पड़ता है। इसका अनुभव आते ही मनपा मुख्यालय में छात्रों के समुपदेशन के लिए एक समुपदेशन कक्ष खोला गया, जिससे छह माह के भीतर ही 120 छात्रों का समुपदेशन किया जा सका, जिसमें 18 छात्रों को उच्च शिक्षा में प्रवेश लेने में मदद होने की जानकारी महापौर दयाशंकर तिवारी ने अपने पत्र परिषद में दी। उन्होंने कहा कि मनपा में हुए समुपदेशन के कारण एक छात्र को ट्रिपल IT और एक छात्र को एनआईटी में प्रवेश मिल सका है। इसके अलावा कुछ छात्रों को पॉलिटेक्निक में प्रवेश सुनिश्चित हो सका है। केवल जानकारी के अभाव के चलते इन छात्रों का भविष्य खतरे में पड़ने जा रहा था। समय पर काउंसलिंग से छात्रों का भविष्य उज्जवल हो गया है। केंद्र के समुपदेशक उमेश कोठारी ने कहा कि जानकारी नहीं होने के कारण अच्छे अंक होने के बाद भी कई छात्र अच्छे कॉलेज में प्रवेश नहीं ले पाते हैं। कई बार तो दस्तावेजी खानापूर्ति की जानकारी नहीं होने से आवेदन अटक जाते हैं, जबकि कुछ मामलों में प्रवेश होने के बाद भी प्रक्रिया का पता नहीं होने से छात्रों का नुकसान होता है। युवा क्रांति मंच के संयोजक पंजू तोतवानी के संयोजन में प्रख्यात ENT surgeon doctor Nandu Kolwadkar के एओआई के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने पर सत्कार किया गया। इस अवसर पर प्रमुखता से doctor Pramod Giri, doctor Sameer Chaudhary, doctor Arup Mukherjee, अध्यक्ष Panju Totwani, doctor Rajesh Atal, doctor Anup Marar, doctor Prashant Wankhede, Rajeshwar Mishra, Naresh Dongre, Avinash Mahajan, Sunil Banerjee, Tinku Digwa, Vicky Lanjewar, Raju Gangwani, Naresh Debwani, Surendra Bhende, Banni Balani, Rahul Totwani की उपस्थिति रही। अपने सत्कार के उत्तर में सत्कार मूर्ति डॉक्टर कोलवाड़कर ने कहा कि जनहित की सेवाओं का सिलसिला चलता रहेगा, महत्वपूर्ण जिम्मेदारी के सभी के साथ मिलकर निर्वाह किया जाएगा। रक्तदान के क्षेत्र में सेवारत रहे युवा कार्यकर्ता स्वर्गीय नैन किशोर चौधरी के जन्मदिन पर रक्तदाताओं ने रक्तदान कर अपने सामाजिक दायित्व का निर्वाह किया। यह भी संयोग रहा कि 27वें जन्मदिन पर 27 यूनिट रक्त संकलित हुआ।
उनके छायाचित्र पर माल्यार्पण व दीप प्रज्वलित कर शिविर आरंभ हुआ। इस अवसर पर कैंसर सोसाइटी के सचिव डॉक्टर मनमोहन राठी, सक्करदरा व्यापारी संघ के अध्यक्ष सतीश चौधरी, आशीर्वाद मेडिकल फाउंडेशन के अध्यक्ष डॉक्टर गणेश खंडेलवाल, कला मंच के संयोजक नरेंद्र सतीजा, सपना चौधरी, संयोजक सचिन चरड़े आदि की उपस्थिति रही। डॉक्टर राठी ने कहा कि बहुत कम उम्र में नयन हमें छोड़ गया। रक्तदान व अन्य सामाजिक कार्यों में उसकी विशेष रुचि थी। समस्त रक्तदाताओं को डोनर कार्ड, प्रशस्ति पत्र एवं स्मृति चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया गया। शिविर में जीएसके ब्लड सेंटर के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर आशीष खंडेलवाल व टीम का सहयोग रहा। कार्यक्रम में पूजा मानमोड़े, प्रवेश शाहू, चैनलाल पारधी, समीक्षा धोटकर, प्रवीण ठाकरे, निखिल शेंडे, राज शर्मा, मनीष धोटकर, संदेश चौधरी, पीयूष आदि की उपस्थिति रही। वाड़ी सह ग्रामीण क्षेत्र में संक्रांत उत्सव उत्साह से संपन्न हुआ। दिन भर ठंडी हवा, बदली वातावरण, हल्की बूंदाबांदी में भी ओकाट की आवाज आती रही। पतंगों की दुकानों में बालक पालकों की भीड़ दिखाई दी। मैदान रास्ते में अनेक बालक युवा कटी पतंग व मांझा लेने के लिए भागते दौड़ते नजर आए। इसी आनंद संक्रांति उत्सव में श्री राजपूत करनी सेना ने अपने सामाजिक दायित्व का परिचय देकर स्तुत्य व समाज अनुकरणीय कार्यक्रम संचालित कर समाज के समक्ष एक आदर्श प्रस्तुत किया। श्री राजपूत करनी सेना के वाड़ी शहर अध्यक्ष सुष्मित सिंह व जिला प्रवक्ता प्रवीण सिंह को ध्यान में आया कि संक्रांति उत्सव के आनंद से कई गरीब बालक वंचित दिखाई दे रहे हैं। अतः इन पदाधिकारियों ने पतंग, धागा, तिल के लड्डू की व्यवस्था कर दोपहर को खड़गांव रोड पर खदान परिसर में छत्तीसगढ़ समाज के कामगारों की वसाहत पहुंचे। सुष्मित सिंह, प्रवीण सिंह, सह पदाधिकारी संतोष सिंह, सचिन बैस, मनीष वर्मा, प्रवीण श्रीवास, मनीष व अखिलेश ने यहाँ के बालकों को एकत्रित किया तथा सभी को तिल के लड्डू व पतंग धागा वितरित कर तिल संक्रांत का सही मायने में उत्सव मनाया। भारतीय बाजार में बिकने वाले वाहनों में यात्रियों की सुरक्षा को लेकर अक्सर चिंताएं जाहिर की जाती है। इन चिंताओं को दूर करने के लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने शुक्रवार को एक ट्वीट में कहा कि उन्होंने आठ लोगों को ले जाने वाले मोटर वाहनों के लिए न्यूनतम छह एयरबैग अनिवार्य करने के लिए जीएसआर अधिसूचना के मसौदे को मंजूरी दे दी है। गडकरी ने कहा, यह आखिरकार सभी सेगमेंट में यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित करेगा, भले ही वाहन की कीमत, वेरिएंट कुछ भी हो। मंत्रालय ने पहले ही 1 जुलाई 2019 से ड्राइवर एयरबैग और इस साल 1 जनवरी से फ्रंट को पैसेंजर एयरबैग के फिटमेंट को लागू करना अनिवार्य कर दिया है।
एम वन वाहन श्रेणी में यह फैसला लिया गया है कि आगे और पीछे दोनों कंपार्टमेंट में बैठे लोगों के सामने और पीछे से होने वाले टक्करों के असर को कम करने के लिए चार अतिरिक्त एयरबैग अनिवार्य है। इसमें दो साइड साइड टोर्सो एयरबैग और दो साइड कर्टेन ट्यूब एयरबैग शामिल होंगे, जो कार के सभी यात्रियों को कवर करेंगे। उन्होंने कहा कि भारत में मोटर वाहनों को पहले से कहीं ज़्यादा सुरक्षित बनाने के लिए यह एक महत्वपूर्ण कदम है। चांदमारी के खासरा क्रमांक एक सौ सत्तावन अंतर्गत आने वाली धरती माँ सोसाइटी पर पाँच कच्चे घरों और दस प्लॉट की दीवारों को Nagpur सुधार प्रन्यास के दस्ते ने पुलिस की मौजूदगी में गिराया। अचानक पहुँचे नासुप्र के दस्ते को देखकर परिसर में हड़कंप मच गया। पुलिस ने इस मामले में 11 लोगों के खिलाफ Nagpur सुधार प्रन्यास से इकहत्तर करोड़ पाँच लाख रुपए की धोखाधड़ी करने का मामला दर्ज किया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार चांदमारी की संबंधित जमीन मल निस्सारण परियोजना के लिए आरक्षित है। 19 एकड़ जमीन को अधिग्रहित करने की प्रक्रिया नासुप्र ने पूरी की। बाद में जमीन के मूल मालिक शेंद्रे को कृषि उद्योग के लिए नासुप्र ने लीज पर दी थी। वर्ष 2000 में लीज रिन्यू की गई, पर यहाँ किसी मुकुंद व्यास ने ढाई एकड़ पावर ऑफ अटॉर्नी को लेकर प्लॉट को डाल दिया और प्लॉट धारकों को बेच भी दिए। अब नासुप्र के अधिकारी प्रीतेश जगदीश बंसोड़ की शिकायत पर 11 लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी करने के चलते भांदवी की विभिन्न धाराओं के अंतर्गत मामला दर्ज किया गया है। आगे की जांच वाठोड़ा पुलिस कर रही है। गढ़चिरौली जिले के जिमलगट्टा निवासी सुरेश मडावी ने राष्ट्रीय किक बॉक्सिंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतकर जिले और राज्य का नाम रोशन किया है। आदिवासी छात्र छात्राओं को इनसे प्रेरणा लेकर विभिन्न खेल प्रतियोगिता में भाग लेकर प्रतियोगिताओं में सफल होना चाहिए। उन्होंने विश्व आदिवासी अस्मिता स्मरण कार्यक्रम के 21 एपिसोड में आदिवासी समुदाय को संबोधित किया। जिमलगट्टा जैसे दूरदराज के आदिवासी इलाकों में पहली से बारहवीं तक की पढ़ाई पूरी करने के बाद घर की स्थिति दयनीय होते हुए और माता-पिता खेतीहर मजदूर है, फिर भी चुनौतियों का सामना करते हुए उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। इससे पहले उन्होंने राज्य स्तरीय खेलों में भाग लिया था और भाला फेंक में पहला स्थान हासिल किया था। उन्हें राहुल मेश्राम ने प्रशिक्षित किया है। राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए चुने जाने से दो महीने पहले उन्होंने प्रतियोगिता के उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए एक वीडियो क्लिप की मदद से अभ्यास किया। राजस्थान में आयोजित राष्ट्रीय किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में महाराष्ट्र ने स्वर्ण पदक जीता। इसी गांव के संदीप सलामे ने भी उनके नक्शे कदम पर चलते हुए इस प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता है। चंद्रपुर Nagpur महामार्ग पर ट्रैवल बस और ट्रक के बीच आमने सामने हुई भीषण टक्कर में दो लोगों की स्थल पर ही मौत हो गई, जबकि तेरह यात्री घायल हुए हैं। बताया जा रहा है कि Nagpur से चंद्रपुर से और आने वाली तेज गति ट्रैवल्स बस रोड डिवाइडर के पार कर दूसरे साइड में आ गई और चंद्रपुर से Nagpur की ओर जा रहे ट्रक से टकरा गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार हर्ष ट्रैवल्स की बस दोपहर को 40 यात्रियों को लेकर चंद्रपुर के लिए रवाना हुई थी। बस में सवार यात्रियों का कहना है कि बस का चालक चंद्रपुर निवासी साबिर शेख उम्र 45 बहुत तेज गति से ड्राइविंग कर रहा था। उसे कुछ यात्रियों ने बस धीमे चलाने को भी कहा था, लेकिन वह अपने अंदाज में ही वाहन चलाता रहा। यह बस जब वरोरा के रत्नमाला चौक से आगे 300 मीटर दूरी पर पहुंची, अचानक बस से शाबिर शेख का नियंत्रण छूट गया और बस रोड डिवाइडर कूदते हुए विपरीत दिशा से आ रहे ट्रक से टकरा गई। टक्कर इतनी भीषण थी कि बस के सामने का हिस्सा ट्रक के सामने वाले हिस्से में बुरी तरह घुस गया था। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर ढाई हजार वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत सात मामलों में सात आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे तैंतालीस हजार रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत एक मामले में एक आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे ग्यारह हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।